यह देखिए इंडियन नेवल मरी टाइम म्यूजियम वार अब हम लोग यहाँ चल रहे हैं यह देखिए अंदर से इंडियन नेवी का यह टॉर्पीडोज हमें लग रहा है सर्फेस टू सर्फेस मिसाईल है यह मतलब उपर चलती है यह शिप का एंकर है फूर एंकर्स यह देखिए ओरिजिनल शिप का एक एंकर 20 mm गन यह देखिए और भी बहुत सारी चीज़ें दिखेंगे आपको यह भी किसी प्रकार की गन ही लग रही है सब गन्स है इदर रेंज फाइंडर 6 इंच गन्स रेंज डिसाइड करने के लिए गन का देखिए शिप का वील तू पे चोटी सी यह रेखिए है ऐसे शिप्स होते थे पहले इंडियन नेवी के पास पोर्ट अफ कैलिकट 16th century यह देखिए सोलवी सेंचुरी में सोलवी शताब्दी में ऐसा था यह पोर्ट कैलिकट का पोर्ट कहते थे इसको देखिए सब मैप्स दॉइंग्स यह देखिए सब एंशेंट शिप्स बिल्ड इन बीपोर यह देखिए अलग-अलग काटेगरी है शिप्स की टंगी मंजी यह देखिया है यह तो फ्लीट अब आ गई है आसम आसम से शिप्स कि अधिया है यह देखिए नेवी के क्यूप्मेंट्स हैं कंपस लग रहा है तूट गया है यह देखिए एंजिन कैसे चलाना है शिप को फुल हाफ फुल हाफ स्टाइंड बाई एंशेंट सी के ट्रेड रूट्स दिखाए गए हैं कि आपको कहीं से सी के रूट में ट्राविल करना हो तो कैसे करेंगे देखिए आफ्रिका को पूरा ऐसा गोल गूमते हुए यह अरेबियन सी यह इंडिया और हम लोग इंडियन माप में कहीं यहां पर हैं यह कैलिकट यह पोर्शन है यह कन्या को मारी था केप कैमराउन जहां पर हम लोग थे अभी लास्ट फिर यह चाइना यह देखिए और भी डीटेल है इसमें इंडिया की और केरला की तमिल नाडू साइड में है यह देखिए कैसे पोर्ट्स ऑफ केरला जितने भी केरला में पोर्ट्स हैं उनको यहां पर दिखाया गिया यह दिखिए यह हमारी मॉडर्न नेवी नेवी के जहाज सब्मरीन्स fighter jets जो की हम लोग के ships के उपर से उड़ने की ताकत रखते है यह देखिए ship बन रहा है modern तरह से एक ship ऐसे बनता है उसका representation है और पुराने time पर ships ऐसे बनते थे यह पुराने time का representation है यह देखिए, ठेकेदार को कैसा बनाया गिया इदर मजदूर, सबकी बॉड़ी फिट है एंड ठेकेदार शेर किया फ्रेंच और ब्रिटिश की जो शिप्स हैं बड़ाई में चल रहे हैं हमके लोग भी गिरे हैं धुआ, गोला, बारूद यह डच इस्ट इंडिया शिप्स हैं क्योंकि सब लोग इधर ही आएंगे सबसे पहले इंडिया जिसको आना था ऐसे ही रिलिजिन का भी डिस्ट्रिब्यूशन इंडिया में केरला से ही हुआ है यह वाल्यूशन हुआ है, पोर्ट का, कोचिन के स्पाइसेज देखिए, ट्रेड हो रहे हैं इसमें पिक्चर में प्रेजिन्टेशन में इसमें भी देखिए, स्पाइसेज बेच जा रहे हैं यहां के नीटिव्स, स्पाइस उगाते थे और बेचते थे देखिए हल्दी और ना जाने क्या-क्या स्पाइस अद्रक यह उड़ते बेच रही हैं फिर यहां पर वासको डिगामा भाई साब भी हैं यह रखिए वासको डिगामा का एक स्टैचू और यह गुजराती पाइलेट इनके बगल में हैं वासको डिगामा वासको डिगामा कैसे इंडिया आये थे और उसमें यह जो गुजराती पाइलेट है इनका क्या रोलता यह लिखा हुआ है यह है वासको डिगामा का शिप्स या जिन शिप्स पे सवार हो करके यह और इनके लोग आये थे का मॉडल है यहाँ पर जो बना हुआ है हर तरफ कोई ना कोई शिप से रिलेटेड चीज़ ही होगी यह देखिया यह सब हाइटेक शिप्स है एफ ट्वेंटी मिसाइल इंफर्मेशन सब लिखी हुई है इसमें आप लोग पॉस करके पढ़ सकते हैं एरक्राफ्ट गन है ऐसी गन एरक्राफ्ट में होती है यह देखिया पाउंडर गन है अलग तर इधर आएंगे अंडर वाटर माइन है ओम जी पानी के नीचे माइन ऐसी होती है डाइविंग करी जाती है इसमें देखिये डाइविंग बेल है इसमें आगे शीशा लगा होता होगा और उतार देते होंगे यह भी कुछ टर्म थ्री स्वीप डाइवर्टर रॉकेट लॉंचर्स हैं इसब अच्छुल हैलिकॉप्टर खड़ा हुआ है इंडियन नेवी का और यह एक शिप रखा हुआ है इंडियन नेवी का छोटा वेसल है किरी केस की इनफर्मेशन सीकिंग हेलिकॉप्टर की आंटी सबमरीन वार्फेयर में यूज हुआ है नौ सेना और इसी के बगल में ट्रेनिंग सेंटर भी है इंडियन नेवी का यह रहे है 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 रिटेज स्ट्रक्चर कैसे यूज होते हैं इंडियन आर्मी में रैंक बैज़ आफिसर वायर रिग यह अलग-अलग ड्रेस हैं इंडियन आर्मी की फीमेल्स की भी है मेल्स की भी है जापनी सौड रखी है इदर और स्मॉल आर्म्स वेपिन्स वर्ल्ड वर्ल्ड टू के वेपिन्स हैं इंडियन विश्व युद्ध में यह सारे वेपिन्स सारे वेपिन्स रखे हैं लॉक्ड हैं इंडियन सकते हैं यह से इंडिये रिखिये गन चली होगी इंडिये आड्मिरल ओस्कर स्टैनली डॉसन यह चीफ ऑफ नेवी स्टाफ रहे हैं 1982-1984 में उनकी पर्सनल विलॉंगिंग्स हैं उनहीं की तो दुनी का यह सौड उनके बाज़े बोड ओफ मेडल्स हैं इसमें गोवा और सब जगे जहां जहां आपके जैसी जैसी सेवाएं होती जाती हैं वैसे वैसे आप लोगों को यह मिलते हैं या नेवी ओफिशर्स को मिलते हैं विशेष सेवा श्री लंका विदेश सेवा विदेश सेवा मेडल माल्डीप्स 20 साल की सर्विस पे बहुत सारे मेडल्स हैं इसी कुरु विल्ला इनकी परस्नल बिलॉंगिंग्स भी यहां पर रखी हैं शहीदों का विवरेंड देखिये हैं अरपन कल्चर पांड्याज इस सब के बारे में छोटी छोटी इंफार्मिश जो भी कैसे भी मरी टाइम या मरीन लाइप से रिलेटेड थे जितनी भी डाइनिस्टीज उनके बारे में बहुत प्यारा सा एक शिप का स्ट्रक्चर देखिये आगे एंकर लटका हुगा यह एक देखिये प्रिशिंग बोट बबल में मेरे ऐसी बोट्स आज भी समुद्र में जाती हैं पतली पतली सी नेवी की वीर गाथाओं से भरी हुई है और हर एक पिरियड में कहां कहां पर नेवी का क्या क्या काम रहता था वो भी है यह आवाज एक वीडियो रूम से आ रही है जहां पर हम लोग चल रहे हैं कोवे हैं इनको थोड़ा थोड़ा खाना दे रहे हैं और एक एक काके डिल ले जाता है यह पास विरा इस्तिया नहीं आया है यह रिखिये लेगा और यह क्रेंधर लेगा देधर